सवाल नंबर एक, भारत का कौन सा खिलाड़ी हाल ही में डायमंड लीग चैंपियन बना है? आपके ऑप्शन है A PV Sindhu, B Neeraj Chopra, C H S Prannoy, D Hima Das. उत्तर नीरज चोपड़ा। सवाल नंबर दो, 2022 के लिए फॉर्च्यून इंडिया की भारत के सबसे अमीर की सूची में किस व्यवसायी को पहला स्थान दिया गया था? आपके ऑप्शन है A Mukesh Ambani, B Gautam Adani, C Cyrus Poonawalla, D Adi Godrej. उत्तर गौतम अदानी। सवाल नंबर तीन, WHO ने 2030 तक पूरे अफ्रीका में किस बीमारी के लिए एक टीका शामिल करने के लिए 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर का अभियान शुरू किया? आपके ऑप्शन है A bacterial meningitis, B Covid 19, C polio, D hepatitis. Uttar bacterial meningitis. सवाल नंबर चार, पीएम श्री योजना जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था किस क्षेत्र से संबंधित है? आपके ऑप्शन है अ इलेक्ट्रॉनिक्स, बी निर्यात, सी शिक्षा, डी अनुसंधान और विकास। उत्तर शिक्षा। सवाल नंबर पाँच, इसरो ने बेंगलुरु स्पेस एक्सपो के दौरान अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी के साथ भागीदारी की? आपके ऑप्शन है A USA, B Japan, C Australia, D France. उत्तर ऑस्ट्रेलिया। सवाल नंबर छः, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की एक पहल है? आपके ऑप्शन है A Chhattisgarh, B Rajasthan, C Punjab, D New Delhi.
उत्तर राजस्थान। सवाल नंबर सात, कोविड 19 वैक्सीन के सुईमुक्त सांस के संस्करण को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है अ यूएसए, बी चीन, सी रूस, डी इजराइल। उत्तर चीन। सवाल नंबर आठ, भारत का पहला नाइट स्काई सैंक्चुअरी किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित होने वाला है? आपके ऑप्शन है आर हिमाचल प्रदेश, बी नई दिल्ली, सी लद्दाख, डी राजस्थान। उत्तर लद्दाख। सवाल नंबर नौ, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने देश का पहला वर्चुअल स्कूल लॉन्च किया? आपके ऑप्शन है अ कर्नाटक, बी नई दिल्ली, सी तेलंगाना, डी केरल। उत्तर नई दिल्ली। सवाल नंबर दस, 2022 में जी बीस की अध्यक्षता किस देश ने की? आपके ऑप्शन है अ भारत, बी चीन, सी इंडोनेशिया, डी श्रीलंका। उत्तर इंडोनेशिया। सवाल नंबर ग्यारह, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ जैव विविधता संरक्षण पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आपके ऑप्शन है अ जापान, B Nepal, C Sri Lanka, D Australia. उत्तर नेपाल। सवाल नंबर बारह, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का उद्घाटन किया है? आपके ऑप्शन है अ असम, बी राजस्थान, सी छत्तीसगढ़, डी तेलंगाना।
उत्तर राजस्थान। सवाल नंबर तेरह, एक सौ वर्षों के अंतराल के बाद किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को अपना दूसरा रेलवे स्टेशन मिला है? आपके ऑप्शन है अ Arunachal Pradesh, B Nagaland, C Assam, D Mizoram. उत्तर नागालैंड। सवाल नंबर चौदह, परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है अ 26 अगस्त, बी 28 अगस्त, सी 29 अगस्त, डी 31 अगस्त। उत्तर 29 अगस्त। सवाल नंबर पंद्रह, शुमंग लीला किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित एक पारंपरिक त्योहार है? आपके ऑप्शन है अ Kerala, B Himachal Pradesh, C Manipur, D Assam. उत्तर मणिपुर।